हाँ तो मेरे प्यारे लॉलीपॉप, मैं पंकज यादव, कैसे हो आप सभी? I hope कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे और अच्छे से स्टडी आप लोग कर रहे होंगे। इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं, यहाँ पे देख सकते हैं प्यारे बच्चों, class 10th science का चैप्टर 7 जिसका नाम है Jiv janan kaise karte hai। इसके बारे में हम ऑलरेडी वीडियो बना चुके हैं, है ना, आप लोग जा करके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देख लेना। प्यारे बच्चों मैं आपको बता दूं कि साइंस के लगभग सारे चैप्टर खत्म हैं, 3 चैप्टर बाकी है, उसको भी हम ख़त्म कर देंगे। अभी मैं फ़िलहाल क्या कर रहा हूँ, जो चैप्टर ख़त्म कर चुके हैं उसका हम पेज के प्रश्न, अभ्यास के प्रश्न, वो सब हम सॉल्व करने जा रहे हैं, ठीक है। सॉल्व करने जा रहे हैं कि करिए रहे हैं, ठीक है। इससे पीछे जितने भी सारे चैप्टर है उन सभी के पेज के प्रश्न हो या अभ्यास के प्रश्न हो, सब हम सॉल्व करा दिए हैं, ठीक है। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा, वहां से आप लोग जा करके देख लेना, ठीक है। तो आइए एक एक क्वेश्चन लेते हैं और कंसेप्ट के साथ क्लियर करते हैं। और प्यारे बच्चों हमारा एक कोर्स चलता है, नंबर है 85 81 80 29 29, 299 रुपये का कोर्स है। इस नंबर पे मैसेज करना या कॉल करना, व्हाट्सएप कॉल, ठीक है, रिसीव कर लेगा और कहना कि हमें पंकज सर का कोर्स चाहिए, तो आपको क्यूआर कोड की मदद से 299 रुपया ले लिया जाएगा, ठीक है। फिर आपको ग्रुप में शामिल कर दिया जाएगा, पीछे जो भी पढ़ाई हो चुकी है उस सबका नोट्स मिलेगा, आगे जो भी पढ़ाई होंगी उस सबका नोट्स मिलेगा। अब देखो भाई, ये सब खत्म होने के बाद ना आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी मिल जाएंगे। सोशल साइंस आर्यन सर के द्वारा पढ़ाए जा रहे हैं, संस्कृत भी कोशिश कर रहे हैं, दिए हैं कुछ वीडियो, और आर्यन सर संस्कृत भी आपको देंगे, ठीक है। तो शुरू करें, आइए शुरू करते हैं। तो पहला क्वेश्चन आ जाओ। पहला क्वेश्चन पहले बता दूं कि इस प्रश्न में टोटल 2 प्रश्न हैं और इस प्रश्न में टोटल 5 प्रश्न हैं। इन सभी प्रश्न को हम सॉल्व करने वाले हैं, तो आ जाओ। पहला प्रश्न कहता है डीएनए प्रकृति का प्रजनन में क्या महत्व है। डीएनए का फुल फॉर्म क्या होता है? डैडी नाजायज औलाद होता है। ये गलत बात है, ऐसी बोल दिए मस्ती में। डीएनए डीऑक्सीराइबो न्यूक्लिक एसिड होता है इसका फुल फॉर्म, ठीक है। तो कहता है डीएनए प्रकृति का प्रजनन में, प्रजनन यानी जनन में, प्रजनन कह लो यानी जनन, है ना, जनन यानी पैदा करना, तो जनन में क्या महत्व है, है ना, ये आपसे पूछा जा रहा है। जैसे कि आंसर मैंने लिखा कि डीएनए का प्रकृति पीढ़ियों तक गुणों को आगे लेकर चलती है। कहने का मतलब जैसे पीढ़ी, दादा परदादा, है ना, पोता पोती, ये सब जाता है ना। तो मान लीजिए जैसे हम पिता है, अब हमारा कोई बेटा हो गया, ठीक है, हमारा बेटा के भी बेटा मतलब हमारा पोता, तो पीढ़ियों दर पीढ़ियों में क्या होता है, गुण गुण जाते रहते हैं। हमारा जो गुण होगा वो गुण हमारे बेटे में भी जाएंगे, समझ रहे हैं ना। हमारा जो लक्षण होगा वो हमारे बेटे में भी जाएंगे, या बेटी होगी तो बेटी में भी जाएंगे। लड़का को बेटा बेटी थोड़ी ना होते हैं, लड़का के तो पत्नी को होगा ना <laughs> ऐसे बोले, ठीक है। तो आंसर डीएनए का प्रकृति जो होता है ना, पीढ़ियों तक गुणों को आगे लेकर के चलती है। जो हमारा गुण है उस गुण को आगे लेकर के चलती है। जैसे हमारा बेटा हुआ उसमें लेकर के जाएगा हमारा भी गुण, ठीक है, है ना। जैसे देखते होइएगा, अगर लड़का तेज है तो कहे हाँ आपकी जो वाइफ होगी, बोला हाँ हमर बे, हमर बेटा है ना, मम्मी बोलेगी उसकी, है ना। आज जैसे ही भोदा हो गया, बाप पे गया है, समझ रहे हैं ना।
हाँ लड़का को हमेशा तो नीचे ही गिराता रहता है, तो लेकर चलती है। इससे शारीरिक डिजाइन में समता बनी रहती है, बिल्कुल बनी रहती है। जैसे कि हमारा रूप रंग जैसा होगा, आने वाले बच्चे भी उसका रूप रंग वैसा ही होता है। जैसे कि अगर माँ बाप छोट है, बौना है, तो उसका बेटा भी बौना हो जाता है, छोटकुड़ी का हो जाता है। माँ बाप लंबा है तो बेटवा भी लंबा होता रहता है, समझ रहे हैं ना। शारीरिक डिजाइन में समता बनी रहती है, <clears throat> पर नई विभिन्नताओं के कारण इसमें परिवर्तन आते रहते हैं थोड़ी बहुत, है ना। इससे प्राणी का अस्तित्व बना रहता है और डीएनए आनुवांशिक गुणों का संदेश है, संदेश है जो जन्म से संतान को प्राप्त होता है, ठीक है। ये आपने समझ लिया पहला क्वेश्चन। आगे बढ़ते हैं, दूसरा क्या कहता है, जरा इसको ध्यान से देखिएगा। दूसरा कहता है कि जीवों में विभिन्नता स्पीसीज, स्पीसीज का मतलब होता है प्रजाति, ठीक है। तो जीवों में विभिन्नता यानी प्रजाति के लिए तो लाभदायक है, परंतु वेष्टि के लिए आवश्यक नहीं है, क्यों, ऐसा पूछा जा रहा है। सॉल्यूशन यानी आंसर इसका लिख दो कि जीवों में विभिन्नता स्पीसीज यानी प्रजाति के लिए लाभदायक है, परंतु वेष्टि के लिए आवश्यक नहीं है। आप पूछोगे क्यों, तो क्योंकि जीवों में विभिन्नता उनकी स्पीसीज यानी प्रजाति की समष्टि को स्थापित प्रदान करता है, इसलिए, ठीक है। ये भी आपने देख लिया। आगे बढ़ते हैं, अब हम दूसरा का यानी जो दो प्रश्न लिए थे ना, उसके प्रश्न का ये पहला प्रश्न हुआ। तो इसमें प्रश्न कहता है कि द्विखंडन बहुखंडन से किस प्रकार भिन्न है, किस प्रकार अलग है, ये आपसे पूछा जा रहा है। आंसर मैंने लिखा कि द्विखंडन जो होता है ना, द्विखंडन विधि में कोई जीव एक कोशिका से दो कोशिका में विभाजित हो जाता है, जैसे कि अमीबा हो गया। मतलब इसमें जीव क्या है, एक कोशिकीय जीव हो, जो होते हैं ना, वो दो कोशिकाओं में बट जाते हैं, उसे हम क्या कहते हैं, विखंडन कहते हैं। क्या कहते हैं, द्विखंडन, सॉरी विखंडन नहीं, द्विखंडन कहते हैं। विखंडन का भी मतलब बटना होता है। जैसे कि अमीबा, अगर आपसे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछेगा कि अमीबा में कौन सा खंडन की कौन सी विधि होती है, तो आप कहेंगे द्विखंडन। अमीबा में क्या होता है, द्विखंडन होता है। उसी तरीके से लेस्मानिया, लेस्मानिया में क्या होता है, द्विखंडन होता है, है ना। इसमें भी द्विखंडन यानी अमीबा में भी द्विखंडन और लेस्मानिया में भी द्विखंडन होता है। आगे बढ़ते हैं, परंतु बहुखंडन में एक कोशिकीय, एक कोशिका कई संतति, संतति का मतलब संतान, बच्चा, है ना, तो कई, एक कोशिका कई संतति कोशिका में परिवर्तित हो जाता है, जैसे कि प्लाज्मोडियम। ये प्लाज्मोडियम है, बहुत सारे कोशिकाओं में क्या होता है, बट जाता है, समझ रहे हैं ना, क्लियर। तो ये आपने देख लिया, ये किसका उदाहरण है, तो बहुखंडन का उदाहरण है प्लाज्मोडियम। ये आपने क्लियर किया। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन लेते हैं। दूसरा क्या कहता है, बीजाणु द्वारा जनन से जीव किस प्रकार लाभान-, लाभान्वित होता है। यह आपसे पूछा जा रहा है कि बीजाणु द्वारा जनन से जीव किस प्रकार लाभान्वित होता है, यह आपसे पूछा जा रहा है। मैंने उत्तर लिखा, मैंने उत्तर क्या लिखा कि बीजाणु के चारों तरफ एक मोटी भित्ति होती है। जैसे कि ये बीजाणु होते हैं, बीजाणु के चारों तरफ एक क्या होता है, मोटी भित्ति होती है, ठीक है, समझ रहे हैं ना, मोटी भित्ति होती है।
आपने देख लिया कि बीजाणु के चारों तरफ एक मोटी भित्ति होती है जो प्रतिकूल परिस्थिति में उसकी रक्षा करती है। ये सब क्या करती है, इसके अंदर बीजाणु होती है, इसके अंदर ये सब क्या करता है, रक्षा करती है बीजाणु की, ठीक है। तो उसकी रक्षा करती है। नम सतह के यानी संपर्क में आने पर वह वृद्धि करने लगता है। यह हल्के तथा गोल होते हैं, ये हल्के तथा क्या होते हैं, गोल होते हैं, ठीक है, जिसके कारण आसानी से वातावरण में फैल जाते हैं, ठीक है। ये आपने देख लिया मेरे भाई। आगे बढ़ते हैं। तीसरा क्या कहता है कि आप कुछ कारण सोच सकते हैं जिससे पता चलता हो कि जटिल संरचना वाले जीव, जो जटिल संरचना वाले जीव है वो पुनरुद्भवन द्वारा नई संतति उत्पन्न नहीं कर सकते। जो जटिल संरचना वाले हैं वो पुनरुद्भवन द्वारा वो अपना मतलब जीव उत्पन्न नहीं कर सकते, बिल्कुल नहीं कर सकते, है ना। सरल संरचना वाले करते हैं। पुनरुद्भवन का मतलब यह है कि एक अंग काट दो तो नया जीव बन जाता है, समझ रहे हैं ना। एक अंग काट दोगे तो क्या होगा, नया जीव बन जाता है। जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं हाइड्रा, है ना, एक अंग कट करके क्या होता है, एक नया जीव बन जाता है ये, ठीक है। उसी तरीके से प्लेनेरिया हो गया। प्लेनेरिया देखो, अगर बीच में से ये कट गया ना, तीन भाग में कट गया तो ये तीनों भाग क्या हो गया, एक नया जीव बन जाता है, समझ रहे हैं ना। तो वही इसका आंसर है। आंसर मैंने लिखा कि जटिल संरचना वाले जीव पुनरुद्भवन द्वारा नई संतति उत्पन्न नहीं कर सकते। जैसे कि हम लोग हैं, पुनरुद्भवन एक अंग कट जाएगा तो थोड़ी ना नया जीव उत्पन्न हो जाएगा, संतति मतलब संतान, क्योंकि इन जीवों की कोशिकाएं विभिन्न कार्य हेतु विशिष्टीकृत हो जाती है और उनमें विभाजन की क्षमता नहीं रहती। पुनरुद्भवन की क्रिया, है ना, केवल सरल संरचना वाले प्राणियों जैसे कि हाइड्रा हो गया, है ना, प्लेनेरिया हो गया, इसमें होती है, ठीक है। इसके अंतर्गत सरल प्राणियों, है ना, प्राणियों को कई टुकड़ों में काट देने पर नए संतति यानी संतान या पूर्ण जीव का निर्माण किया जाता है। जैसे इसमें ये जीव, इसको काट दोगे तो एक नया जीव बनेगा हाइड्रिया, इसको तीन भाग में बांट दिया तो तीन वो जीव बन गया है, ठीक है, प्लेनेरिया में, है ना, काट दोगे तो नया जीव उत्पन्न हो जाता है। तीसरा आपने समझ लिया, आगे बढ़ते हैं। चौथा क्या कहता है मेरे दोस्त, हेलो हेलो, चौथा कहता है कि कुछ पौधों को उगाने के लिए कायिक प्रबंधन का उपयोग क्यों किया जाता है। जैसे कुछ पौधे ऐसे होते हैं जिसे उगाने के लिए कायिक प्रबंधन का उपयोग क्यों किया जाता है, इसके बारे में जान लेते हैं। आंसर मैंने लिखा कि इस प्रक्रिया में, इस प्रक्रिया मतलब कायिक प्रबंधन की प्रक्रिया में, ठीक है, तो इस प्रक्रिया में नए पौधे शीघ्र तथा आसानी से उत्पन्न हो जाते हैं, है ना, कायिक प्रबंधन के द्वारा, ठीक है। तथा ऐसे पौधे भी इस विधि से उगाए जा सकते हैं जो बीज उत्पन्न नहीं करते हैं। ऐसे पौधे जो बीज उत्पन्न नहीं कर सकते हैं उसको भी उगाए जा सकते हैं, किस विधि से, कायिक प्रबंधन विधि से, ठीक है, उगाए जा सकते हैं, है ना, बीज उत्पन्न नहीं करते हैं, ठीक है, करने की क्षमता खो चुके होते हैं, है ना। इसके अतिरिक्त इस प्रकार से उत्पन्न पौधे के समान होते हैं, इसलिए कुछ पौधों को उगाने के लिए कायिक प्रबंधन का उपयोग किया जाता है। ये आपने देख लिया। आगे बढ़ते हैं। पांचवा क्या कहता है, डीएनए की प्रकृति बनाना जनन के लिए आवश्यक क्यों है? डीएनए की प्रकृति बनाना जनन के लिए आवश्यक क्यों है, ये आपसे पूछा जा रहा है मेरे दोस्त। आंसर मैंने लिखा कि जनन की प्रक्रिया से वैसी ही समरूप संतान को प्राप्ति की जाती है। जनन की प्रक्रिया से वैसे ही समरूप संतान, समरूप मतलब जैसे हम हैं तो हमरे जैसन, ठीक है। अब हम मान लेते हैं कि आदमी आप थोड़ी ना गाय भैंसी पैदा कर देगा, समझ रहे हैं ना। समरूप मन, समरूप का मतलब जैसे कि अगर ये चरखूट है तो एक और चरखूट होगा, भले ही छोट रहेगा उससे क्या मतलब है, है ना। ये समरूप हुआ, समझ रहे, मतलब आकार एक जैसा होना चाहिए, छोट बड़ से कोई मतलब नहीं है, ठीक है। तो आपने देख लिया कि जनन की प्रक्रिया से वैसे ही समरूप संतान को प्राप्ति की जाती है जैसे जनक होते हैं, यानी जनक मतलब माता पिता, जैसे माता पिता होते हैं। डीएनए की प्रकृति के परिणाम स्वरूप ही वंशानुगत गुणों से युक्त संतान प्राप्त होती है, इसलिए डीएनए की प्रकृति बना, बनना, बनाना जनन के लिए आवश्यक है। ये आपने देख लिया। तो भाई दो प्रश्न देखा मैंने, एक प्रश्न में था दो क्वेश्चन और दूसरे प्रश्न में था पांच क्वेश्चन, मतलब टोटल ही हमने सात क्वेश्चन देख लिया पेज के प्रश्न, ठीक है। तो प्यारे बच्चों वीडियो पसंद आ रही तो लाइक करते चलना, दोस्तों को भी शेयर करना। और प्यारे बच्चों मैं आपको बता दूं कि हमारे ग्रुप से है ना जो ज़्यादा नंबर लाएगा उसे पचास हज़ार रुपये का इनाम मिलेगा, ठीक है। कितने हैं? पचास हज़ार रुपये का इनाम मिलेगा। तो जल्दी से ग्रुप ज्वाइन कर लो यार, ठीक है। नंबर हमने दे दिया शुरू में ही। मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय।